Radio Hindustan के श्रोताओं के लिए आज मैं महर्षि दयानंद सरस्वती जी का Jeevan Parichay लेकर आई हूँ। उनकी जन्म शताब्दी चल, वर्ष चल रही है। 200 वर्ष उनको हो रहे हैं अवतरित हुए हुए। तो उन्हीं के विषय में आज मैं आपसे उनका Jeevan Parichay आपको सुना रही हूँ। दयानंद सरस्वती जी का जन्म 1824 ईस्वी में गुजरात के टंकारा परगने के शिवपुर ग्राम में एक धनी रूढ़िवादी परिवार में हुआ था। उनके बचपन का नाम मूल शंकर था। जब वे 14 वर्ष के थे तब एक बार शिवरात्रि के पर्व पर अपने पिता के साथ शिव मंदिर गए। वहां उन्होंने एक चूहे को शिवलिंग पर चढ़कर प्रसाद खाते देखा। वह घटना उनके जीवन की दिशा बदल गई। वहां उन्होंने एक चूहे को शिवलिंग पर प्रसाद खाते देखा और उनका मूर्ति पूजा से विश्वास उठ गया। जब उनके पिता ने उनके विवाह का प्रबंध किया तो 1845 में 21 वर्ष की आयु में उन्होंने आध्यात्मिक खोज के लिए भगवान बुद्ध की भांति गृह त्याग कर दिया। 1860 में वे मथुरा पहुंचे। वहां वे दंडी स्वामी जी के चरणों में बैठकर ज्ञान प्राप्त किया। स्वामी विरजानंद वैदिक साहित्य, भाषा एवं दर्शन के प्रकांड पंडित थे। उन्होंने दयानंद को वेदों में निहित ज्ञान की व्याख्या समझाई। अतः यहाँ पर दयानंद जी को विश्वास हो गया कि वे कि वेद ही समस्त ज्ञान के स्रोत हैं। स्वामी विरजानंद जी जीवन भर गुरु के आदेश का पालन करते रहे और उन्होंने विरजानंद जी के अनुसार अपने जीवन को सार्वजनिक रूप से लोगों के समर्पित कर दिया। दयानंद अंग्रेजी भाषा के से अनभिज्ञ थे। वे पाश्चात्य सभ्यता व ईसाई धर्म के से भी अप्रभावित थे। उन्होंने हिंदू धर्म की श्रेष्ठता स्थापित करने का कार्य करना था तथा हिंदू धर्म की बुराइयों को निकालना था। वे अपने धर्म प्रचार के कार्यों में संस्कृत भाषा का ही प्रयोग करते थे, किंतु केशव चंद्र सेन के परामर्श से उन्होंने हिंदी भाषा के माध्यम से जनसाधारण को अपना संदेश दिया। उन्होंने अठारह में आगरा से अपने धर्म प्रचार का कार्य आरंभ किया। 1874 में उन्होंने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश की रचना की। वाराणसी में कर्मकांडी पंडितों से हुए शास्त्रार्थ में उन्होंने प्रमाणित कर दिया कि वेद ही समस्त ज्ञान के आधार हैं तथा मूर्ति पूजा वेदों की शिक्षा के प्रतिकूल है। उन्होंने हिंदू धर्म, सभ्यता और भाषा के प्रचार के लिए 10 अप्रैल 1875 में बंबई में आर्य समाज की स्थापना की। उसके बाद स्वामी जी दिल्ली गए, जहां ईसाई, मुसलमान और हिंदू पंडितों की एक सभा बुलाई गई। किंतु दो दिन के विचार विमर्श के बाद भी जब कोई निष्कर्ष नहीं निकला तो दिल्ली से स्वामी जी पंजाब गए, जहां उन्हों उनके प्रति बड़ा उत्साह जागृत हुआ। जून 1877 में लाहौर में आर्य समाज की एक शाखा खोली गई और कालांतर में इस आंदोलन का प्रमुख कार्यालय लाहौर में ही बन गया। इसके पश्चात भारत के विभिन्न प्रांतों में अपने विचारों का प्रचार करते रहे तथा आर्य समाज की शाखाएं स्थापित करते रहे। अपने विचारों का प्रचार करने के लिए स्वामी जी ने तीन ग्रंथ लिखे थे। ऋग्वेद आदि भाष्य भूमिका में उन्होंने वेदों के संबंध में अपने दृष्टिकोण को स्पष्ट किया है। दूसरे ग्रंथ वेद भाष्य में उन्होंने यजुर्वेद और ऋग्वेद की टीका लिखी। उनका सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश है। इसमें स्वामी जी ने सभी धर्मों का, का आलोचनात्मक विश्लेषण करते हुए यह प्रमाणित किया है कि वैदिक धर्म ही सर्वश्रेष्ठ है। उन्होंने इस ग्रंथ में पौराणिक हिंदू धर्म की कुरीतियों का खंडन जिस निर्भयता से किया है, उसी ढंग से इस्लाम तथा ईसाइयत का ढोंग, आडंबर तथा अंधविश्वासों का भी तीव्र आलोचना की है। इससे हिंदू जनता को यह जानकर संतोष हुआ कि पौराणिकता के मामले में ईसाइयत और इस्लाम भी हिंदुत्व से अच्छे नहीं हैं। दूसरा यह कि हिंदुओं का ध्यान अपने धर्म के मूल रूप की ओर आकृष्ट हुआ और वे अपनी पर, प्राचीन परंपरा के लिए गौरव का अनुभव करने लगे। ईसाइयत की श्रेष्ठता की भावना जो बल पकड़ रही थी, स्वामी जी ने उस पर रोक लगा दी। स्वामी जी ने सत्यार्थ प्रकाश में अवतारवाद, तीर्थ यात्रा, व्रत अनुष्ठान आदि पौराणिक बातों का बड़े ही युक्तिपूर्ण ढंग से खंडन किया है। उन्होंने प्रतिदिन वेद में निर्दिष्ट यज्ञ तथा संध्या करना प्रत्येक आर्य के लिए आवश्यक बताया। स्वामी जी ने छुआछूत के विचारों को अवैधिक बताया और उन्होंने समाज के सहस्त्रों अंत्यजों को यज्ञोपवीत देकर उन्हें हिंदुत्व के भीतर आदर के का स्थान दिया। स्वामी जी ने बाल विवाह, बहु विवाह तथा पर्दा प्रथा का खंडन किया। उन्होंने स्त्री शिक्षा पर ज़ोर दिया तथा अंतरजातीय विवाह का समर्थन किया। स्वामी दयानंद जी के अंतिम दिन राजस्थान में व्यतीत हुए, जहाँ अनेक राजा तथा जागीरदार उनके शिष्य बने। उदयपुर के महाराणा सज्जन सिंह ने उनसे मनुस्मृति, राजनीति तथा राजधर्म की शिक्षा ग्रहण की। अठारह में उदयपुर के ही एक जागीरदार बनेड़ा के राजा गोविंद सिंह का निमंत्रण प्राप्त कर वे बनेड़ा गए। बनेड़ा में स्वामी जी सोलह दिन तक रहे और इस दौरान स्वामी जी ने राजा गोविंद सिंह के दोनों पुत्रों अक्षय सिंह और राम सिंह को सस्वर वेद पाठ करना सिखाया। स्वामी जी ने दोनों राजकुमारों को वर्णोच्चारण शिक्षा नामक पुस्तक उपहार में दी। उसके बाद चित्तौड़गढ़ चले गए। मार्च अठारह में वे जोधपुर आए, जहाँ किसी के द्वारा स्वामी जी को विष दे दिया गया। धर्म के ऐसे महान आचार्य की 30 अक्टूबर अठारह को दीपमालिका के दिन अजमेर में जीवन लीला समाप्त हो गई। स्वामी दयानंद जी के अंतिम दिन राजस्थान में व्यतीत हुए, जहाँ अनेक राजा तथा जागीरदार उनके शिष्य बने।